कृपया अपनी सलाह और अपना ज्ञान अपने पास रखें, दूसरे को ना दें। ये हम भारतीयों की एक खास आदत है कि हम जो हैं, अपने को भले ही वो चीज़ ना माने, लेकिन दूसरे को वो ज्ञान ज़रूर देते हैं। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आज मैं आपको बहुत सी बातें बताने वाला हूँ, जो आप अभी समझ पाएँगे कि अगर मैं शराब पीता हूँ, अगर मैं गुटखा खाता हूँ, अगर मैं चिकन मटन खाता हूँ और सामने वाला ये सब चीज़ें नहीं खाता पीता तो वो मुझे ज्ञान देता करके कि भैया ये सब मत खाया पिया करो। ठीक है, सलाह देना अच्छी बात है, लेकिन इतनी भी सलाह मत दो किसी को कि आप आप हो अगर, मैं आपके ऊपर कह रहा हूँ ये बात, आप अगर चिकन मटन खाते हो, मैं नहीं खाता हूँ, मेरे ठेंगे से आप कुछ भी खाओ, आप चाहे बकरा खाओ, चाहे बकरी खाओ, मुर्गा खाओ या कुत्ता बिल्ली कुछ भी खा लो, मैं आपसे कभी नहीं कहूँगा कि भैया आप ये सब चीज़ें क्यों खाते हो। आप शराब पीते हो, आप सिगरेट पीते हो, आपकी लाइफ है, आपकी ज़िंदगी, आप कुछ भी करो। आप शराब की जगह अल्कोहल पीते हो या मट्टी का तेल पी लो, पेट्रोल पी लो, मैं मेरे ठेंगे से मैं कभी नहीं कहूँगा आपसे कि भैया आप ये सब क्यों करते हो। लेकिन पता नहीं ऐसे लोग क्यों हैं यार दुनिया के अंदर, दुनिया में क्या भारत भारत के अंदर, हमारे देश के अंदर ऐसे लोग हैं कि जो लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं वो दूसरों को सलाह देते हैं कि नॉनवेज बंद होना चाहिए। अगर आप क्यों कह रहे हो, अगर बंद करना होगा तो सरकार खुद बंद कर देगी। आप कहते हो शराब नहीं पीनी चाहिए, आप नहीं पीते तो दूसरे को भी कहते कि भैया शराब नहीं पीनी चाहिए। यार सरकार को ठीक लगेगा, सरकार बंद कर देगी, आप कौन होते हो कहने वाले। एक महिला अभी मैंने सोशल मीडिया पे देखा, बोर्ड लेके खड़ी हुई और उस पर लिखा हुआ है कि पूरे देश में शराब बंद होनी चाहिए। मैंने नीचे कमेंट करा कि जहां बंद है वहां भी खोल देनी चाहिए। भाई अगर आप हिंदुस्तान की डीजीपी देखोगे तो सबसे ज़्यादा पैसा जो है टैक्स के रूप में सरकार के पास में वो शराब से और पेट्रोल डीजल से आता है। सबसे ज़्यादा पैसा शराब से आता है। आपने देखा होगा लॉकडाउन के अंदर सरकार ने ठेके खोल रखे थे, मेडिकल स्टोर खोल रखे थे, बाकी सब बंद था, खाने पीने की दुकानें बंद थी, साग सब्जी तक बंद थी, लेकिन शराब चल रही थी, पेट्रोल डीजल खुला हुआ था, पेट्रोल डीजल भी बिक रहा था। तो सरकार क्या बेवकूफ़ है? आप ज़्यादा अक्लमंद हो, ये बताइए मुझे। तो इसलिए मेरा आपसे सभी से निवेदन है कि भैया आप किसी को सलाह मत दीजिए इस बात की। जो आदमी रोटी खाता है वो दिमाग रखता है अपने पास कि मुझे क्या करना है। मेरे सामने मेरे आस पड़ोसी या मेरा कोई भी रिश्तेदार हो वो कुछ भी करता हो, मेरे कोई बिरादरी का आदमी हो या ना बिरादरी का ना भी हो, मेरा दोस्त हो, यार हो, मित्र हो, वो कुछ भी खाता हो पीता हो मेरे ठेंगे से, आपकी लाइफ है भैया, आप कुछ भी करो। मैं आपसे कभी नहीं कहूँगा कि आप ये काम मत किया करो। पता नहीं लोग ये क्यों सब बातें क्यों करते हैं यार, मेरी समझ में नहीं आता है। मुझे एक बंदा कमेंट करके कह रहा कि भैया बाकी बात तो सब सही है, लेकिन गुटखा खाना बहुत बुरी बात है। यार अगर सरकार को लगेगा कि गुटखा बहुत बुरी चीज़ है, गुटखा बंद कर देगी। मेरी लाइफ है, मैं गुटखा खाऊं, शराब पीऊं, गांजा पीऊं, चरस पीऊं, ताश खेलूं, मीट मछली खाऊं, कुछ भी खा लूं, जहर खा लूं, मेरी खुद की इच्छा है, आप मुझे ज्ञान ना दीजिए।
समझ में आ गई ना मेरी बात? किसी की ज़िंदगी कोई कैसे भी जी रहा। अभी मैं अगर भूखा बैठा हूँ ना तो मुझे कोई रोटी पूछने के लिए नहीं आएगा कि भैया तुमने रोटी खाई या नहीं खाई। मेरे घर में अभी कोई कमाने वाला ना हो, कहीं से पैसा ना आ रहा हो तो कोई मुझे पैसे देने नहीं आ जाएगा कि लो भैया पैसे ले लो, ज्ञान देने के लिए सब आ जाते हैं। तो इसलिए भैया अपना ज्ञान आप अपने पास रखिए, मुझे ज्ञान देने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास ऊपर वाले ने बुद्धि दे रखी, मुझे क्या करना है मुझे अच्छी तरीके से मालूम है। दूसरी बात कि लोग कहते हैं कि मैं उसके संग बैठता था, वहाँ शराब पीना सीख गया, मैं उसके संग बैठता था, वहाँ बीड़ी पीना सीख गया, सिगरेट पीना सीख गया, जुआ खेलना सीख गया और जो है कोठों पे जाना सीख गया। ये सब चीज़ें बाहियात हैं यार, मुझे तो समझ में नहीं आती। मैं तो कभी किसी को दोष नहीं लगाता कि मैं उसके संग बैठता था, मैं शराब पीना सीख गया। भाई मेरे कोई किसी को बोतल तुम्हारे मुँह में ठूस देता है, ये बताओ। अभी कोई चार बंदे बैठे शराब पी रहे हो कहीं पर और मैं वहाँ जाके खड़ा हो जाऊँ, मुझे कोई ऑफ़र करे कि लो भैया पी लो। यार मेरी मर्ज़ी करेगी तो मैं पी लूँगा, कोई मेरे मुँह में थोड़ी ना ठूस देगा आकर के कि ले पी लो, तुम ज़बरदस्ती लिटाल के मेरे मुँह में बोतल ठूस देगा, नहीं तुम पियो यार। <coughs> कोई बंदा चार छह बंदे बैठे नॉनवेज खा रहे हो, मैं वहाँ पहुँच जाऊँ या आप वहाँ पहुँच जाओ, आप ना खाते हो आप वहाँ पहुँच जाओ नॉनवेज खाने के वाले के पास में। अब वो आपसे कह लो भैया नॉनवेज खा लो, आपका नहीं नहीं भैया मैं तो नहीं खाता हूँ, ज़बरदस्ती घुसेड़ देगा तुम्हारे मुँह में यार, ये बताओ पहले। ऐसा नहीं होता है। तो आप अपनी सलाह, अपना ज्ञान और जो आप दूसरों को सलाह दे रहे हैं ना, अपने पास रखिए, मुझे आपकी सलाह का और आपके ज्ञान की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने आपको फिर बता रहा हूँ ना कि जो आदमी रोटी खाता है वो दिमाग खा रखता है और जो ऐसी बातें करता है वो मुझे लगता है घास खाता है, इसलिए बिना दिमागों वाली बातें करता है। और हमारे देश के लोगों की पता है क्या आदत है कि बहुत से लोग मैंने देखे हैं कि जो लोग नॉनवेज वगैरह नहीं खाते, शाकाहारी लोग हैं, उनकी ये एक, एक मतलब है, उनका एक दिमाग है, वो ये चाहते हैं कि पूरे देश में नॉनवेज बंद हो, हर आदमी शाकाहारी हो जाए। क्यों हो जाए भैया? हमारी ज़िंदगी है, हम कुछ भी खाएं, हम नॉनवेज खाएं, कुत्ता खा लें, बिल्ली खा लें, कुछ भी खा लें, आपको क्या लेना देना यार। आप हो, मैं नॉनवेज नहीं खाता हूँ, मैं शुद्ध शाकाहारी हूँ, आप कुछ भी खाते हो, मुझे क्या लेना देना। तो इसलिए जो है दूसरे के काम में टांग ना अड़ाइए, मेहरबानी करके। मेरी आपसे विनती है, निवेदन है, हाथ जोड़कर प्रार्थना है। ये सब करने वाले लोग यार, आप अपने में व्यस्त रहिए, आप अपनी लाइफ को देखिए कि मुझे क्या करना है, मेरे बच्चे क्या कर रहे हैं, मेरी पत्नी क्या कर रही है, मेरे बाप क्या कर रहे हैं, मेरी माँ क्या कर रही है, वो वो देखिए आपको, मुझे मेरे घर में क्या करना है। पड़ोसी को देखेंगे या अपने यार दोस्त को देखेंगे तो आप उसी को देखते रह जाएंगे, कभी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मेरी आदत क्या मैं आपको बताऊं, मैं मेरा पड़ोसी क्या कर रहा है, क्या खा रहा है, क्या पी रहा है, मैं कभी नहीं देखने जाता उसके घर पे। मुझे क्या करना है, मुझे अपनी लाइफ में कैसे आगे बढ़ना है, क्या करना है, कैसे घर चलाना है, कैसे बच्चे पालना है, कैसे पढ़ाना है, लिखाना है, अपने माँ बाप के साथ में क्या करना है, मैं अपने बारे में सोचता हूँ। अगर आप दूसरे के बारे में सोचेंगे तो आप अपने बारे में कभी नहीं सोच पाएंगे, कभी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए आप हमेशा ये करिए कि आप दूसरे को छोड़ दीजिए, आप अपनी ज़िंदगी देखिए, वो दूसरा खुद समझ लेगा उसकी। देखिए मेरा एक मानना ये है कि ऊपर वाला जिसको धरती पे भेजता है उसका पूरा बायोडाटा लिख करके भेज देता है, जन्म से लेके मरण तक का।
हम लोग इंटरफेयर करते हैं जाकर के, उसे उसकी लाइफ में आगे क्या होने वाला ये मैं और आप बदल नहीं सकते हैं। आपकी लाइफ में क्या होने वाला मैं नहीं बदल सकता, मेरी लाइफ में क्या होने वाला आप नहीं बदल सकते हो। मैं आगे जाकर के नॉनवेज खाऊँगा या शुद्ध शाकाहारी हो जाऊँगा, मैं शराब पीऊँगा या शराब नहीं पीऊँगा, ये ऊपर वाला जानता है, मुझे भी नहीं पता ना आपको पता है। इसलिए अपना दिमाग ना लड़ाइए, अपना दिमाग आप अपने पास रखिए। मैं कई लोगों के कमेंट पढ़ता हूँ जो इस तरीके की मतलब जो है कमेंट करते हैं। मैं बताऊँगा नहीं ना मैं किसी का नाम लूँगा, लेकिन किसी को सलाह मत दीजिए मेरे भाई, सबके पास दिमाग है और दिमाग देने वाला वो ऊपर ईश्वर बैठा हुआ है, वो दिमाग देता है सबको कि क्या करना है तुम्हें, क्या नहीं करना है। अगर मुझे आगे बढ़ना होगा तो मैं बढ़ जाऊंगा, मेरे लिए मार्ग ऊपर वाला तैयार करेगा, रास्ता ऊपर वाला बनाता है। और मुझे अगर किसी की गुलामी करनी है, भिखारी बन के ज़िंदगी जीनी है, वो भी ऊपर वाले ने दिया है कि बेटा तुम्हें अपनी ज़िंदगी में कष्ट ही कष्ट झेलना है, सुख तुम्हारी ज़िंदगी में ही नहीं। तो हम कितने भी हाथ पैर फेंक लें, हमारी ज़िंदगी में सुख नहीं आने वाला। और अगर हमारी ज़िंदगी में सुख ही सुख है तो हम कुछ भी ना करें, लेकिन फिर भी हमारे पास सुख आ जाएगा। जरिया बनाता ऊपर वाला। तो इसलिए किसी को ज्ञान ना दें, अपना ज्ञान अपने पास रखें। वीडियो पसंद आया हो तो शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।